फोटननु ए शोषण करी अने निची शक्ती वाली टिटू जी कक्षक मा थी उन्ची शक्ती वाली इजी कक्षक मा एक कुदको मारी जाये चे जने आपने शोषण थयू एम कई है कि शक्ती नुँ शोषण थयू आ वखते जारे वर्णपट लेवामा आवे चे त्यारे जे वर्णपट मले चे एने आपने कैशु सोषन वर्णपट आवा सोषन वर्णपट उपर्थी जेते फोटोन नी शक्ती आपने घणी शक्किये चे एटले जे फोटोननुँद शोषण आ थायूँचे आ सक्रांती दरम्यान त्यारे शोषण वर्णपट थायँचे अने ए जे रेंजिमा द्रशमान वर्णपटणी जे रेंजिमा जे तरंग लंबाई ना किरानोंनुद शोषण करी अने आ इलेक्ट्रोन सक्रांती अनू भव बिल्कूल एना कॉम्पलीमेंटरी कलर हसे ये कलर नू द्रावण आपने द्रश्चमान विभाग मा जोई शक्किये छिए फोर एग्जेंपल दाखला दरीके आपने विचारिये आपने लगबग FI-BAC थी TY-BAC मा खास करीने शोशन वन पट जैरे पन बढवानों के बढवानों प्रयत्न करिये छिए तेरे खास करीने आपने TI-H2O6-3 प्लस नो उदान यादावी जाए TI-H2O6-3 कंसिडर दी ट्रांजिशन कॉंपलेक्स कंपाउंट इन आयन पर्पल इन एक्वेस सॉलिशन आनू जी जलिये द्रावान चे TI-H2O6-3 कॉंपलेक्स के टायन नो ए पर्पल कलर नू छे आटले खास करीने जामली के पर्पल कलर धरावतू आ द्रावान चेछे ए आपने नरियां के पर्पल के जामली रंग नू देखाये चे एमा खरेकर सिध्धान्त करो चे ए जोवानो जो प्रायत्न करिये तो हाइडरेट TI-H2O6-3 is a D1 system एनी पासे एनी पोताने D कक्षको मा एक ज इलेक्रों छे जे T2G मा गोठवायल हो आए जे दे अनर्जी दिफरेंस देल्टाई बेट्वेन दे T2G and EG orbitals कोर्रसपॉंट तो अनर्जी of photons पानि दे ग्रीन यलो रंज हावे जो मित्रो आ T2G नी D कक्षक मा एक इलेक्रों छे एटले के TI plus 3 is a D1 system so it is having single electron in its T2G orbital in ground state एटले के ओची शक्ती वाले T2G कक्षक मा Dxy कक्षक मा रहेलो आ एक इलेक्रों ज्यारे एनी उपर photon पड़ेशे ज्यारे एनी उपर प्रकास पड़ेशे त्यारे चोक्कस प्रकास चोक्कस तरंग लंबाईना प्रकास नू शोशन करेशे और आ Dxy मा रहेलो इलेक्रों ईजी कक्षक मा उत्तिजी थाई आने सकरानती अनुबवेशे त्यारे शू थत्तू होसे तो एवु कही शका है के ए इलेक्ट्रोन ग्रीन एटले के लिलो अने पीलो एवा बे रंगना कीरणों नू ए शोशन करतो होसे जेती करीने दीज कलर आर एब्जोप्ट आ कलर नू जो शोशन था है and the electron jumps to one of the easy orbitals then red, blue and violet are transmitted as purple जोई शक्ये जे के लाल, blue अने violet आ त्राण कलर नू जे एक प्रकानी रेंज ची आ त्राण कलर नी ए रेंज ना कीरणों नू ए ट्रांस्मीट करे छे एटले के परावर्तीत करी छे, एटले आ त्राण कलर नू नू मिश्रण लाल, वादली अने जामली आ त्राण कलर ना मिश्रण वालो एक परपल कलर जे ट्रांस्मीट तै अने आपनने TI H2O6 नू द्रावण परपल कलर नू दीखाये छे जो ही शक्ये छे, टीवी स्क्रीन उपर आप फिगर मा जो ही शक्यों छो, के इन कमिंग लाइट आपा थता जे किरान हो छे ए लेमडा तरंग लंबाई दरावता हो छे, TI H2O6 जे छे ए D1 प्रणाली छे आप स्क्रीन उपर जो ही शक्यों छो, एनी 2G कक्षक मा, Dxy कक्षक मा, आ D1 इलेक्रण गोठ वाएलो हो छे ए चोक्कस प्रकार ना तरंग लंबाई दरावता किरानों नू शोशन करे छे खास करीने प्रयोगों आंते आपणे जोई शक्किये छे के आ किराणों लिला अथवा पिला रंग ना किराणों शोशन करतो हो जोईए अने लिला आने पिला रंग ना तरंग लंबाई ना किरणोनु एटली फोटोन नी शक्ती धरावता तरंगोनु शुशन करीने आ इलेक्टोन इजी कक्षक मा उत्तेजित थाई अने जम मारे चे जेने आपड़े इलेक्टोन नी सकरांती कई है चे अने फाइनली जे रडियाशन ट्रांस्मीट थाई चे जे रेड वाइलेट अने ब्लू कलर ना त्रणे रंग नी रेंजी मा एटली के त्रणे ना मिशन स्वरूपे आपणने ए पर्पल कलर आपे चे TiH2O6 plus 3 जेने आपड़े D1 सिस्टेम कईये चे से दी सायन एपसर्फस अ फोटन अफ एप्रोप्रेट एनरजी टु एलाव ट्रांजीशन टु दे इजी लेवल वाट कैन यू से अबाउट दी एनरजी अब दीस फोटन आपणे आ समझवानों तो प्रायत न करेओ पण मित्रो आपणे ओ प्रस्ण थाए के भी आ जे फोटन नुँ शोशन थाए उचे ए जे फोटन छे एनी आपणे एनरजी इफोटन गणवानों प्रायत न करिये तो एना किवी रिते गणी शकाए तो एना माटेनू एक समी करण छे जैने आपने इफोटोन कहिए छे So, इफोटोन can be calculated, it is equivalent to 10DQ जारे D कक्षकोनू विभाजन थाए छे त्यारे T2G औन EG आबे शक्ति सपाटियो वचे शक्तिनी जिये गेप उत्पन थाए छे शक्तिनो एक तफावत उत्पन थाए छे ए तफावत ने आपड़े डेल्टा अत्वा 10DQ वडे दर्साविये छे अटले के आजे इफोटोन छे आ टी आई एच्टो 6 प्लस 3 डीवन सिस्टेम नो आ इलेक्ट्रोन T2G कक्षक मां गोठवाए लो छे ए इफोटोन एनरजी धरावे से एने आ सक्रांती धराम्यान किटला फोटोन एनरजी नू शोशाण करियो हो से ए जो आपड़े जानी शक्किये तो आ समीकरण आपणने बहु मदद रूप थाई शक्किये के इफोटोन is equal to 10DQ जैने आपणे खास करीने जो मापवानों प्रायतन करिये तो आपणे द्रशमान वणपटमा एनी रेंजी मा आपणे एनने अभ्यास करी शक्किये छे आना माटे जे प्रकाशना किरणों नू शोशन थयो छे जे रेडियेशन नू शोशन थयो छे ये रेडियेशन नी तरंग लंबाई नी जो वाद करिये तो येनू लेमडा मेक्जिमं पांसो नेनो मेटर जेटलू होई छे येटले के लगबग 20,000 सेंटिमीटर इन्वर्स वेव नंबर्स येने एब्सोप करिया छे ये तरंग लंबाई ना किरणोनू शोशन करियो छे दिस कोर्रस्पोंट्स तो इफोटोन आपड़े जो केलकुलेट करिये तो एफोटोन is equal to 240 किलो जूल पर मोल जेटली थाए छे जैनिक इम्मड 10DQ जेटली कई शका है आकुरुतीमा टीवी स्क्रीन उपर आप जोई शको छो TIH26 नो द्रशमान शोशन वन पट आमने टीवी स्क्रीन उपर जोई शक्किये छे जेमा 20,000 सेंटिमीटर इन्वर्स एक आपणने मेकजी मा मले छे मीत्रो हवे सक्रान्ती ट्रांजिशन एलिमेंट्स जे छे सक्रान्ती तत्व और अने सक्रान्ती तत्व द्वरा उद्पन थाएला संकिर्ण सहियों जेमा उद्भावतु मैगनेटिजम एटले के चुम्ब कत्व चुम्ब कत्वाने समझवा माटे पण CFT crystal field theory एटले के सफटीक शित्र सिद्धान्त आपनने खोबज ओपी होगी छे मैगनेटिक प्रापर्टीज आर रिलेटेड टू इलेक्ट्रोन सब लेवल ओक्यूपसे चुम्ब कत्वा चे संकिर्ण संयोजनों मा उत्मन अथतु जे चुम्ब कत्वा एक खास करीने आ धातू आयन नी डी कक्षकुमा इलेक्ट्रोन नी जे गोठावनी चे ए गोठावनी उपर आधार राखे चे पैरामेग्नेटिक सबस्टंसिस हैस एटेम्स और आयन्स विथ अनपैड इलेक्ट्रोन मित्रो डी कक्षकुमा जेतला इलेक्ट्रोन अयुगमित होई डी कक्षकुमा इलेक्ट्रोन नी गोठावनी थाएचे ए दर्म्यान जो इलेक्ट्रोंस वदुमा वदु अयुग मित होए तो एवा जे पदार्थो छे एवा संकीर्ण संयोजनों छे ए प्यारा मेगनेटिक क्यावाई छे तेटले के अनुचुम्बक ये पदार्थो तरीके ओड़ खाई छे ए डाया मेगनेटिक सबस्टन्स has atoms और ions with only pad electrons जो संकीर्ण संयोजनों आपड़े अब्यास करिये आने एमा रहेला केंदरी धात्वाईन ने डी कक्षको आने एमा इलेक्ट्रों नी गोठवणी नो अब्यास करिये तो आपने जणाए के वधुमा वधु इलेक्ट्रों नो युगमीत थाहेला छे तो आ युगमीत थाहेला इलेक्ट्रों नो दरावती गोठवणी जेचे एवा पदार्थो जेचे ए हम्मेशा डाया मेगनेटिक एटलेके प्रती चुम्बकत्वनो गोठवणी दरावता होई छे मेनी ट्रांजिशन मेटल कंपाउंट्स आर पैरा मेगनेटिक बिकोज अनुपैड इलेक्ट्रों इन दरावता जोवा अब्याग्ना संकीर्ण संयोजनों छे ए संकीर्ण संयोजनों मा आ युगमीत इलेक्ट्रों होवा थी एमना गोठवणी दर्मो पैरा मेगनेटिक एटलेके अनुचुम्बकत्व गोठवणी दरावता जोवा माले छे हवे आपने थोड़ों विगत्वार अने विश्त्रूत अभ्यास करिये के चुम्बकत्व अने चुम्बकत्व किविर्थे उत्पन अथाये छे ओर्बिटल डियाग्राम्स फोर D1 थोर D9 in octahidal complexes show that both high spin and low spin options are possible only for D4, D5, D7 and D7 ions मित्रो जो अपड़े D कक्षको ना भी भाजन दरम्यान आ D कक्षको मा इलेक्ट्रोन नी गोठवणी नी जो अपने चर्चा करिये तो अथवा एनो थोड़ों समझवानो प्रायत ना करिये तो आ चार कन्फिगुरेशन एवी छे D7 system. So, in case of D4, D5, D6 and D7 system, तियां अगर high spin आने low spin एवा options जे छे एव पॉसीबल छे आ गोठवणी वेवी छे के जहमा संक्रिण संयोजनो high spin आने low spin यहां बनने प्रकारे एग्जीबीट थाई छे जो प्रबल अस्टा फलकी एक्षेत्र हसे तो low spin संक्रिणों मल से औने निर्बल अस्टा फलकी एक्षेत्र हसे तो high spin संक्रिणों मल से केम के D4, D5, D6 आने D7 आ चार गोठवणियों मा प्रबल अस्टा फलकी एक्षेत्र आने निर्बल अस्टा फलकी एक्षेत्र मा जुदी जुदी गोठवणियों शक्के छे परन्तु आपड़े जो D कक्षकोनिक गोठवणियों थोड़ुक विस्त्रूत अभ्यास करिये तो किटलिक गोठवणियों एवी छे दाकला जरके D8 आने 9 आयन आ सिस्टम धरावता जे आयनों छे they always form high spin complexes because 3 orbitals T2G set is filled with 6 electrons आँ D8 आने D9 गोठवणियों एवी छे के जेमा संकिर्ण संयुजन प्रबढ़ हसे के निरबढ़क्षेत्र दरावतु होसे पण एनी पासे एकज ओप्षन छे एह हम्मेशा high spin complex जापएचे के T2G मा अल्रेडी 3 electron युग मो एटलेगे 6 electron ओक्यूपाई थाई चुकेला होएचे अने बाकी 8 electron EG कक्षक मा अने जो D9 सिस्टेम होए तो ए प्रकारे maximum electron ओ युग मीतरे एवो प्रयत्न करवामा आवे छे अने high spin संकिर्णों आपणने माले छे आवुज अगर आपड़े जो जोईए तो D1,2 औने D3 किस्सामा पाण वरण विशकाए काणके D1 सिस्टेम, D2 इलेक्रों रचना औने D3 इलेक्रों रचना आ त्राण इलेक्रों रचना ओपण एवी छे के जेमा संकिर्ण संयों जोनों हम्मेशा हाइस्पिन कॉंप्लेक्सज आपए छे केम के आ त्राणे गोठवनी मा एक मात्र ओप्षन छे हाइस्पिन गोठवनी ज काणके इलेक्रों नो टीटू जी कक्षकमा एक बे अनेत्रों ए प्रकारेज गोठवाई शकेम छे एटले क्षेत्र प्रबल छे के क्षेत्र अस्ट फलकिया निर्बल क्षेत्र छे एनी कोई बीजी विशेश अशर जोवा मलती नथी एटले हम्मेशा एना द्वारा जे संकिर्ण संयों जनों मले छे ते गुरुस्पिन संकिर्ण संयों जनों ज आपणने जोवा मले छे आप जो ही शकोचो, TV स्क्रीन उपर, D4, D5 और D6 एलेक्ट्रोन रचनाओ, हाई-spin-weak-field ligands और लो-spin-strong-field ligands, जेमां इलेक्ट्रोनी गोठावनी माटे फक्त एकज प्रकारना ओप्शन छे, हाई-spin-weak-field, D6, D7, D4 और D5 इन प्रिवियस स्लाइड जो जोईए, तो आप्रकारे हाई-spin और लो-spin-strong-strong- complex उद्भवाना चांसीज, और चार इलेक्ट्रोन रचनाओ माज जोवा मले छे, जारे D1, D2, D3 और D4, D1, D2 और D3 रचनाओ माँ, जारे D8 और D9 रचनाओ माँ, फक्त और फक्त आपने हाई-spin संक्रिनोज मले छे, मित्रो आरिते आपने crystal field सिद्धान्त नो उप्योग करी, अने महत्वना जे स्वाटिक्षेत्र सिद्धान्त ना बे उप्योगो अने एना द्वरा एना परिणाम स्वरू पापणने मलती जे महत्वनी बे एप्लिकेशन्स चे, एमा संक्रिन संयोजनों मा उद्भावतु चुम्ब कत्व, Magnetism in Transition Metal Complexes, आने आगल जोईवें के संक्रिन संयोजनों मा उद्भावता जुदा जुदा रंगो आ बनने महत्वनी जे स्वाटिक्षेत्र सिद्धान्त नी फल सुरूती हती एनू वर्णन आपे सविस्तर साबलिव, थैंक्यू वेरी मच्चु स्चान्त ड हम भी जूए,